तो कैसे हैं प्यारे बच्चों, welcome to excellence point classes. Exercise number 2.4 कर रहे थे, याद करो पिछली क्लास में हम लोग ने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज की क्लास में हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखने वाले हैं, Polynomials चैप्टर चल रहा है। आइए रीड करते हैं। क्वेश्चन बोला हुआ है यहाँ पे find the value of k। यहाँ पे हर एक क्वेश्चन में आपको एक एक के दिखाई दे रहा होगा, तो आपको के की वैल्यू निकालनी है। कंडीशन यहाँ पे दी है if x minus one is the factor of p x. तो बच्चों हमने यहाँ पे फैक्टर्स की कंडीशन समझी थी कि अगर p of x का ये फैक्टर दिया हुआ है, सपोज करते हैं ये g of x है, इसका मतलब यहाँ पे रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। तो मैं क्या कर सकता हूँ, g of x यहाँ पे आपके पास गिवन है कितना, x minus one, आप इसको जीरो से इक्वेट करा दो तो x will be equal to one आ जाएगा आपके पास। x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, वन आ जाएगी। आप वन वैल्यू पुट करके देख लो यहाँ पे, तो यहाँ पे देखते हैं p of one कितना आता है, तो ये आएगा one square plus one plus k is equal to क्या आ जाएगा आपके पास, जीरो आ जाएगा। अब वन का स्क्वायर तो वन रहता है, one plus one plus k बराबर जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा two plus k is equal to zero, then k will be equal to minus of two. आप साइड चेंज करा लेंगे। नेक्स्ट वाला देखते हैं, यहाँ पे भी सेम हमको p of वन पुट करके देखना है, टू इंटू वन का square plus k into one plus under root two is equal to zero. One का स्क्वायर वन, वन टू ज़ा two, two plus k into one k हो जाएगा plus root over two is equal to zero. आप इन दोनों वैल्यूज की साइड चेंज करा लीजिए, k is equal to minus two minus under root two. आप इसको यहां तक छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट वाला देखते हैं, तो नेक्स्ट में भी हम p of वन पुट कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, k into one square minus under root two into one plus one is equal to क्या ले लेंगे हम लोग, जीरो ले लेंगे। वन का स्क्वायर वन, वन इंटू के हो जाएगा आपके पास k minus under root two plus one is equal to zero. इन दोनों की साइड हम चेंज करा लेंगे, k is equal to minus one plus under root two, ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट वाला देखते हैं, यहाँ पे p of वन आप वैल्यू पुट कराइए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, k इंटू वन का square minus three into one plus k बराबर जीरो हो जाएगा। वन का स्क्वायर वन, वन इंटू के हो जाएगा k minus three plus k is equal to zero. अब k प्लस के कितना हो जाएगा, टू के हो जाएगा, minus three is equal to zero. Minus three की साइड चेंज करा लेंगे, two k is equal to कितना आ जाएगा आपके पास three, then k will be equal to what, it will be equal to three upon two. तो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारी स्क्रीन पे आ चुका है। MiddleTermSplitting का यूज करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन में आपको बोला है twelve x square minus seven x plus one. तो बच्चों जनरल इक्वेशन क्या बोलती है, a x square plus b x plus c. अब बच्चों कंपेयर आप कराएंगे तो ए की वैल्यू 12 के बराबर, बी की वैल्यू माइनस सेवन के बराबर और सी की वैल्यू 1 के बराबर आएगी। फर्स्ट स्टेप ये बोलता है कि हमको a मल्टीप्लाई बाय सी निकालना रहता है। तो बच्चों क्या हो जाएगा, 12 multiply by 1, answer is positive 12। अब क्या करना है आपको, 12 लाने के हमारे पास कौन-कौन से मेथड हो सकते हैं। मान लेते हैं 1 इंटू ट्वेल्व करके आपके पास 12 आ सकता है, नेक्स्ट टू सिक्स ट्वेल्व आ सकता है एंड देन थ्री इंटू फोर करके हमारे पास 12 आ सकता है। यही तीन मेथड है, इसके अलावा हमारे पास 12 आने की कोई मेथड नहीं है। अब बच्चों MiddleTermSplitting जैसे कि इस मेथड का नाम है, तो हमारे पास बीच में देख सकते हैं आप लोग माइनस सेवन है, तो ऐड सब्ट्रैक्ट, इन दो पेयर को ऐड सब्ट्रैक्ट करने में आपके पास आंसर माइनस सेवन आना चाहिए। तो बच्चों यहाँ पे देखो 1 और 12 को ऐड करोगे तो 13 आ जाएगा, माइनस कराएंगे तो 11 आ जाएगा, तो ये नहीं हो सकता, पहले ही क्रॉस मार दिया। देन 2 और 6 को ऐड कराओगे तो हमारे पास 8 आएगा, सब्ट्रैक्ट कराएंगे तो 4 आ रहा है, ये भी पॉसिबल नहीं हो सकता। लास्ट वाला पेयर से पॉसिबल हो सकता है जब हम इनको ऐड करें तो हमारे पास 7 आ जाएगा। तो कैसे ऐड करना है, twelve x square minus three x minus four x plus of one. अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पे नेगेटिव वैल्यूज ली हैं, ऐसा इसीलिए क्योंकि मुझे यहाँ पे नेगेटिव सेवन चाहिए, इसीलिए minus three and minus four मिलके यहाँ पे माइनस सेवन बनाएंगे। एंड मुझे ये भी पता है कि भाई माइनस इंटू माइनस करने में मेरे पास आंसर पॉजिटिव आता है, इसीलिए यहाँ पे minus three and minus four का पेयर लेके चलेंगे। अब यहाँ पे कुछ कॉमन अगर निकालना चाहूँ तो यहाँ पे 3 कॉमन निकल सकता है एंड वन एक्स कॉमन निकल जाएगा, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड एक्स बचा। यहाँ से मैंने इसको पूरा निकाल लिया है तो आपके पास माइनस वन बचेगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों बिल्कुल सिमिलर है, बट यहाँ पे डिफरेंस किसका है, सिर्फ साइन का डिफरेंस है, तो माइनस साइन और 1 के साथ कॉमन निकाल लेंगे। देख सकते हैं नेगेटिव साइन बाहर आ चुका है, बचा क्या यहाँ पे पॉजिटिव, और यहाँ पे प्लस है तो इसका साइन चेंज हो जाएगा नेगेटिव। ऐसा इसीलिए क्योंकि माइनस माइनस मिलके यहाँ पे प्लस होता है। अब पूरे में से आप क्या करेंगे, four x minus one common निकाल लेंगे तो आपके पास क्या बच जाएगा, थ्री एक्स माइनस वन, और ये फैक्टराइज हमने कर दिया है। नेक्स्ट वाला देखते हैं बच्चों, तो वैसे ही जनरल इक्वेशन क्या होती है, a x square plus b x plus c. यहाँ पे आप कंपेयर करोगे तो ए इंटू सी हम निकाल के देखते हैं तो टू थ्री ज़ा हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे सिक्स। अब सिक्स लाने कौन कौन सी मेथड हो सकती है, वन इंटू सिक्स से आ सकता है या तो टू थ्री ज़ा करके सिक्स आ सकता है। सेवन लाने के सिर्फ ऊपर वाली मेथड हो सकती है, तो हम इसको कैसा ब्रेक करेंगे, two x square plus x plus six x plus three. तो एक्स वाली टर्म हमारे पास हमेशा रहेगी। यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है तो यहाँ पे वन है, तो मतलब वन प्लस सिक्स मिला के सेवन हो जाएगा, और वन इंटू सिक्स कराने पे मेरे पास सिक्स आ जाएगा। अब आप कॉमन निकाल लीजिए, एक्स कॉमन आ गया तो टू एक्स ये पूरा निकल चुका है तो वन आ जाएगा। यहाँ पे हम थ्री निकाल सकते हैं, तो थ्री टू ज़ा होता है तो टू बच गया यहाँ पे और एक एक्स बच जाएगा। थ्री हम पूरा निकाल चुके हैं तो हमारे पास वन बच जाएगा। पूरे में से आप क्या करेंगे, two x plus one common, तो आपके पास क्या बचेगा, एक सिंगल एक्स और यहाँ पे क्या बचेगा, प्लस थ्री बचेगा। तो यहाँ पे हमने दो क्वेश्चन कर लिए हैं, नेक्स्ट टू क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ चुका है। जनरल इक्वेशन आप सबको पता है a x square plus b x plus c. तो बच्चों अगर मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख दूं ए मल्टीप्लाई बाय सी तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, six multiply by minus of six, जो कि आपको माइनस ऑफ थर्टी सिक्स देगा। अब यहाँ पे हमारे पास थर्टी सिक्स लाने के बहुत सारे मेथड हो सकते हैं। वन मल्टीप्लाई बाय थर्टी सिक्स से भी आ जाएगा, टू इंटू एटीन करके भी आ जाएगा, थ्री के टेबल में आप सब देख सकते हैं वन ज़ा और टू ज़ा मतलब ट्वेल्व टाइम में आएगा। फोर के टेबल में कितने बार में आएगा, तो फोर के टेबल में यहाँ पे नाइन टाइम में आएगा और लास्ट सिक्स के टेबल में सिक्स टाइम्स में आता है। इतने सारे मेथड हो सकते हैं। बट बच्चों अगर मैं बात करूं मिडिल टर्म की यहाँ पे, तो मिडिल टर्म आपके पास फाइव है, तो फाइव लाने के आपके पास मुझे सिर्फ एक ही पेयर दिखाई दे रहा है, फोर और नाइन का। तो बच्चों मुझे बीच में क्या चाहिए, बीच में मुझे प्लस फाइव चाहिए। तो मैं कैसे कर सकता हूँ, नाइन माइनस फोर करके मैं यहाँ पे फाइव ला सकता हूँ, जबकि मुझे मालूम है नाइन इंटू माइनस फोर, अगर मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो मेरे को माइनस थर्टी सिक्स मिल जाएगा बड़ी आसानी से। तो अब यहाँ पे ब्रेक करते हैं, कैसे करोगे, six x square plus nine x minus of four x minus of six. अब कॉमन निकालने की बारी आई हमारे पास, तो यहाँ पे हम थ्री एक्स कॉमन निकाल लेंगे। थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, एक सिंगल एक्स बच जाएगा, एक्स ऑलरेडी निकल चुका है, थ्री थ्री ज़ा नाइन आ जाएगा। यहाँ पे क्या कॉमन निकाले, तो यहाँ पे माइनस टू कॉमन आपको निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा टू टू ज़ा फोर, एक सिंगल एक्स बचेगा। यहाँ पे देखिए माइनस ऑलरेडी निकल चुका है तो प्लस बचेगा और थ्री बच जाएगा। पूरे में से अब क्या निकलेगा, तो पूरे में से आपके पास two x plus three common निकलने वाला है। यहाँ पे बचा क्या हमारे पास, यहाँ पे थ्री टाइम्स ऑफ एक्स और यहाँ पे क्या बचा माइनस ऑफ टू। ये फैक्टराइज हो गया। आप देख सकते हैं जैसे जैसे आप प्रैक्टिस बढ़ाते जाएंगे आपकी स्पीड भी उसी के विद रिस्पेक्ट बढ़ती जाती है। यहाँ पे देख सकते हो ए इंटू सी करा लो, फिर यहाँ पे a multiply by c three into minus four चाहिए, तो यहाँ पे माइनस ऑफ ट्वेल्व आपको आंसर लाना पड़ेगा। अब वन इंटू ट्वेल्व से आ सकता है, सिमिलरली टू के टेबल में सिक्स टाइम्स में एंड then three four सा। तो यहाँ पे इतने मेथड हो सकते हैं, बट मुझे बीच में क्या चाहिए, बीच में मुझे माइनस ऑफ वन चाहिए। माइनस ऑफ वन कैसे ला सकते हैं हम लोग, यहाँ पे माइनस ऑफ वन लाने के लिए हमारे पास फोर नेगेटिव होना चाहिए और थ्री यहाँ पे पॉजिटिव होना चाहिए, तब जाके हम माइनस वन ला सकते हैं। और इन दोनों का अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे माइनस ऑफ ट्वेल्व आ जाएगा। तो बच्चों इसको ब्रेक करके देख लें, three x square minus of four x plus three x minus of four, common निकाल के देखिए तो सिर्फ एक्स निकलेगा, बचा क्या थ्री एक्स माइनस फोर बचेगा। यहाँ पे कुछ नहीं कॉमन निकलेगा तो वन, Three x minus of four. पूरे में से आप क्या करेंगे, three x minus of four common निकालेंगे, आपके पास x प्लस वन बच जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट होता है। फिफ्थ क्वेश्चन मैं अगली क्लास में आपको कराऊंगा। Thanks for watching, have a nice day.